Hello Aries, welcome to our angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके सामने रीडिंग लेके आई हूँ और हम देखेंगे आपका 2023 कैसे रहने वाला है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। पहले हम ट्रेडिशनल टैरो से देखेंगे आपके लिए क्या मैसेजेस हैं यहाँ पर। Cards please guide Aries. पहला कार्ड आपके लिए आया है five of swords, nine of pentacles, eight of pentacles, seven of wands, ten of pentacles, okay, seven of swords, ace of cups. Okay, तो ये हैं आपके कार्ड्स। चलिए ये देख लेते हैं क्या बता रहे हैं आपके लिए। इतना मैं बता दूं कि आपका जो 2023 रहने वाला है उसमें कुछ एनिमीज भी आपके होंगे, ठीक है। कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो आपसे जलेंगे। ये भी हो सकता है कि आप, आपके अंदर जो पोटेंशियल है, आपके अंदर जो हार्ड वर्क करने की पावर है, ठीक है, वो, वो, वो समझ जाएंगे आपके अंदर क्या है, ठीक है, एंड वो, वो चीज़ें ख़राब करने की कोशिश कर सकते हैं। आपके बनते काम कोई बिगाड़ने की कोशिश 2023 में कर सकता है, ठीक है। कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जो काम बिगाड़े और कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जो आपसे जले, ठीक है। इस तरह के एनिमीज मैं आपके खड़े होते हुए देख रही हूँ 2023 में। तो आपको उन सब, उन लोगों का ध्यान रखना है, ठीक है। किस भी वजह से हो सकता है आपने कुछ भी अच्छा किया अपने लाइफ में, कुछ भी, ठीक है, वो, वो चीज़ को देख के वो आपसे जल रहे हैं कि इसने ऐसा कैसे कर लिया, इसके पास ये क्यों है, ठीक है। तो ये वाली भावनाएं मैं देख पा रही हूँ 2023 में। लोग आपसे जलेंगे, एक जलन की भावना रखेंगे अपने अंदर आपको लेके, और ये आपकी, आप आगे बढ़ रहे हो इसी वजह से है, ठीक है। आप लाइफ में आगे बढ़ रहे हो इसी वजह से ये चीज़ हो रही है कि लोग आपसे जल रहे हैं। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिल सकती है। तो अपने शत्रुओं का, अपने एनिमीज का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नाइन ऑफ पेंटिकल्स, मैं यहाँ पे आपको फाइनेंस पे भी कहूँगी थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है। हो सकता है कि, अ, आपको, आप कुछ लोगों के फाइनेंस स्टार्टिंग में ही ज़्यादा खर्च हो जाए, ठीक है, या इस, इस साल के अंत में थोड़े ज़्यादा खर्च हो जाए, जिसकी वजह से कि अब उनको स्टार्टिंग में 2023 के स्टार्टिंग से ही उनको अपना फाइनेंस को ध्यान रखने की ज़रूरत है। कुछ लोगों के लिए यहाँ इन्वेस्टमेंट की बात की जा रही है, इन्वेस्टमेंट को सोच समझ के करना है, ठीक है। डोर्स ओपन हो सकते हैं आपके इन्वेस्टमेंट्स के लिए, ठीक है। कुछ लोगों की जॉब के लिए यहाँ पे डोर्स ओपन होते हुए मुझे दिखाई पड़ रहे हैं। नाइट ऑफ पेंटिकल्स है, ठीक है। तो थोड़ा चालाक बनने की ज़रूरत है अपने पैसों को लेके यहाँ पर, ठीक है। अ, हाँ, मतलब कि आपको सामने वाले से दस कदम आगे चलना पड़ेगा, ठीक है। तो अपने पैसों को संभाल के कैसे कहाँ इन्वेस्ट करना है, क्या करना है, ये आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। यहाँ मैं देख रही हूँ आपको हार्डवर्क करने को कहा जा रहा है। हार्डवर्क मैं ये कहूँगी आपसे कहा जा रहा है कर्म करो, ठीक है। 2023 आपके लिए बस ये है कि कर्म करो, फल की चिंता मत करो, मेहनत करो, ठीक है। 2023 में आपको मेहनत करने के लिए कहा जा रहा है। जितना हो सके आप अपने मेहनत पे ध्यान दो, अपने काम पे ध्यान दो, ठीक है। बाकी दुनिया जाए बाहर में। यहाँ दो कार्ड इस तरीके के आए हैं, एक तो फाइव ऑफ सोर्ड्स है, दूसरा सेवन ऑफ वॉन्ड्स है। मैं देख पा रही हूँ यहाँ पे, अम, आपकी हायर पोस्ट आपको मिल सकती है, ठीक है। आप जिस चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हो वो आपको मिल सकता है। और कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जिसमें बहुत लोग भाग लिए हुए हैं और आप भी उस चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हो, वो चीज़ सबको ना मिलके आपको मिल सकती है, ये बहुत चांसेस हैं, ठीक है। ये सब आपकी मेहनत पे, आपके अंदर की जो पोटेंशियल है उस पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है, ठीक है। मैं ये भी देख पा रही हूँ आपके लिए कि आप जो भी कर रहे हो, ये मैं देख रही हूँ कि आप, आप थोड़ा सा, आ, लोगों का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित कर रहे हो 2023 में, ठीक है। लोगों की नज़रें रहेंगी आप पे किसी ना किसी तरीके से, एंड वो देख रहे हैं कि वो चाहते हैं जो आपके पास है वो खुद वो पाना वो चाहते हैं, ठीक है। बहुत सारे ऐसे भी जैसे वॉन्ड्स आप देख रहे हो ना, बहुत सारी उंगलियाँ भी जैसे आपकी तरफ उठ सकती हैं। ऐसी भी सिचुएशन आपकी लाइफ में आ सकती है कि आप एक तरफ हो, बाकी सब एक तरफ है। ज़रूरी नहीं कि मेजोरिटी एक तरफ है तो आप गलत हो सकते हो, आपकी बात भी सही हो सकती है, ठीक है। आपको अपनी बातें खुल के रखनी पड़ सकती है। अगर आप कुछ लाइफ में करना चाहते हो, पाना चाहते हो, तो मैं ये चाहूँगी कि आप खुल के सामने रखो। स्पेशली ये फैमिली के साथ होता है कि फैमिली के सामने हम खुल के नहीं बोल पाते हमें क्या चाहिए, ठीक है, फैमिली के लिए ही, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि मुझे ये करना है लाइफ में या ये चाहिए, तो मुझे लगता है आपको अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखने होंगे, ठीक है, चाहे वो किसी के सामने भी हो। अपनी बात को आपको रखना होगा आगे, ठीक है। और इस समय पे ऐसा लग रहा है कि आप ग्रो कर रहे हो, खुल के सामने आ रहे हो, तो ये एक अपॉर्चुनिटी की तरह आपके इस जीवन में आ रहा है कि आप ग्रो कर रहे हो, आगे बढ़ रहे हो, निखर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स जो दिखा रहा है, मैं देख रही हूँ कि फाइनेंशियली काफ़ी सही रहेगा। मैं आपके, आपका किसी से रिश्ता जुड़ सकता है, ठीक है। ये फैमिली में कुछ अच्छी सेलिब्रेशन हो सकती है यहाँ पर। आ, ये भी दिख रहा है कि फाइनेंशियली मैं यहाँ पे गेन होता हुआ ही नजर आ रहा है फिलहाल तो, बट फिर भी स्टार्टिंग में मैं कहूँगी कि अपने फाइनेंस को आप संभल के कर, चलना, ठीक है। बट यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि फाइनेंशियली गेन आपको हो रहा है, कैसी कोई मनी रुक, रुकी हुई मनी आपके पास आ रही है, यहाँ पे वेल्थ बढ़ता हुआ दिख रहा है, फैमिली में खुशियाँ दिख रही हैं मुझे।
इनहेरिटेंस की तरफ से भी आपको कुछ पैसे मिल सकते हैं, ठीक है। फैमिली वालों की तरफ से आपको कुछ, अ, वेल्थ का सपोर्ट मिल सकता है यहाँ पर। दूसरा, आप थोड़ा केयरलेस भी होगे, ठीक है। आप, मैं देख रही हूँ कि ये पूरे साल में आपने कुछ अचीव किया, ठीक है। ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना है यहाँ पर, ठीक है। ओवर कॉन्फिडेंस आया जहाँ पे, वहाँ आप, आप आगे बढ़ने में चूकने शुरू कर दोगे, ठीक है। दूसरा, मैं ये देख पा रही हूँ कि कुछ ऐसे लोग भी हो सकते हैं जो आपके साथ चीट करें, ठीक है, धोखा दे सकते हैं आपको वो, तो उन लोगों की परख आपको रखनी पड़ेगी, थोड़ा सा माइंड खुला रखना पड़ेगा। अपनी ही चीजों में आप ऐसे अंधे नहीं हो सकते। माना खुशियां आती हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन उन खुशियों में इतने अंधे भी मत हो जाओ कि कौन आपके साथ क्या कर रहा है आपको पता भी ना चले, ठीक है। कोई, अ, कोई हो सकता है जो आपके अच्छे होने का फायदा उठाए, तो उन चीजों का आपको ध्यान रखने की जरूरत है, ठीक है। अपने कामों को केयरलेस नहीं, मतलब केयरलेसली नहीं लेना है, ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है, थोड़ी नेगेटिव एनर्जी से आपको बचना, बचने की जरूरत है, नहीं तो अपने काम ब-, खराब कर सकते हो। तो इन चीजों से दूर रहिए, ठीक है। एस ऑफ कप्स, कप्स दिखा रहे हैं कि बहुत सारे इमोशंस, बहुत सारे इमोशंस, लाइक आप फील करोगे, ये फैमिली के साथ भी हो सकता है, फैमिली की तरफ से अपने करियर को लेके ये पैशन भी कुछ लोगों के लिए हो सकता है, कुछ लोग के लिए लव हो सकता है, आप किसी से प्यार करते हो, वो इमोशंस आप फील कर रहे हो, या किसी के लिए सैड हो रहे हो, ठीक है। मैं देख रही हूँ खुल के एक्सप्रेस करोगे, खुद को खुल के एक्सप्रेस करोगे। एक मैं यहाँ एक बात और नोटिस कर पा रही हूँ, चैनल भी हो रहा है, जैसे अपने अंदर का डर है ना, जो झिझक है, वो खत्म हो रही 2023 में। ऐसा लग रहा है कि क्या छुपाना, ठीक है। ऐसा दिख रहा है यहाँ पे कि आप अब डर नहीं रहे हो, आप अपना आप को खुल के एक्सप्रेस करोगे, जो है जैसा है वो है, सिंपल एज that, ठीक है। इसमें कुछ छुपाने की जरूरत नहीं है कि नहीं मैं रो नहीं सकता या मैं हंस नहीं सकता ज्यादा, या मैं ज्यादा किसी से, मतलब वही है ना कि आप किसी के, कुछ लोग डरते हैं रोने से किसी के सामने, राइट। तो ऐसा नहीं होगा। अगर आप, हाँ आपको कुछ फील हुआ है तो आप बोलोगे, ठीक है। किसी से प्यार करते हो या आप बोल दोगे सिंपल राइट कि हाँ मैं लाइक करता हूँ या मैं प्यार करता हूँ, सिंपल is that, ऐसा रहेगा आपका एकदम। तो मैं ये देख रही हूँ कि आपको ये चीज़ों का डर नहीं रहेगा लाइफ में, आप कहीं ना कहीं फोकस रहोगे मुझे क्या चाहिए इस पे, ठीक है। ये मैं देख पा रही हूँ कि मुझे क्या चाहिए, इस चीज़ पे आप फोकस रहोगे, ठीक। ये बहुत बड़ी बात है, एक बहुत बड़ा पॉजिटिव बदलाव है, लेकिन अगर अभी तक नहीं आया है आपके अंदर तो ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव बदलाव है, ठीक है। आपके अंदर ये देखने को मिलेगा। आइए देख लेते हैं कुछ कार्ड्स आपके लिए कि क्या बताते हैं। ओके, तो जैसा कि आप, जैसे आपका पहला कार्ड आया है तो इसमें मैं ये देख पा रही हूँ कि आपको कोई ऐसा पार्टनर मिल सकता है, गर्ल्स अगर फीमेल्स अगर आप देख रहे हो, आपको कोई ऐसा पार्टनर मिलेगा 2023 में जो आपके लिए सब कुछ करेगा, ठीक है, आपको खुश रखने के लिए, ठीक है। आपको फ्लावर्स चाहिए, गिफ्ट्स चाहिए, आपको घुमाने ले जाना है, ठीक है, ए टू जेड वो अपनी पूरे एफर्ट्स देगा, ठीक है, क्योंकि वो चाहता है कि आप स्माइल करते रहो, वो आपसे प्यार करता है, ठीक है। कोई ऐसा पर्सन आपके जीवन में आने के बहुत चांसेस हैं। अगर आप ऑलरेडी किसी के साथ रिलेशनशिप में हो तो आपके जो पार्टनर है वो आपसे और क्लोज हो जाएँगे, ठीक है, और वो आपके लिए सब कुछ करना चाहेंगे, अपने रिश्ते के लिए करना चाहेंगे, इसको नेक्स्ट लेवल पे ले जाने की पूरी कोशिश करना चाहेंगे, ठीक है। अगर बॉयज़ <laughs> आप देख रहे हो, मेल्स अगर देख रहे हैं, तो मैं देख रही हूँ कि यहाँ पे आपको किसी के किसी से प्यार हो सकता है, ठीक है, और वो शायद वो प्यार आप में से काफ़ी लोग को बदलने पे मजबूर करेगा, ठीक है। आप दिल से किसी के लिए कुछ करने, करना चाहोगे, ठीक है, उन्हें प्यार देना चाहोगे अपना, उन्हें खुश रखने की कोशिश करना चाहोगे, ठीक है। ये ऊर्जा में आप टैप इन करते हुए मुझे दिखाई पड़ रहे हैं। आइए देख लेते हैं एक्वेरियस। तो जिस तरह की ये एनर्जी है तो मैं देख पा रही हूँ कि universe, universe the energy is freedom loving, enjoy करोगे, ठीक है। और फ्रीडम लविंग में देखिए, फ्रीडम लविंग सिर्फ ये नहीं हुआ कि हाँ बाहर गए पार्टी किया, नहीं, सिर्फ ये भी आता है इसमें कि मैं जो करना चाहता हूँ वो मैं चूज कर रहा हूँ, मेरे पास ऑप्शंस हैं पर मैं वो चूज कर रहा हूँ जो मैं दिल से करना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये एक फ्रीडम लविंग। अब फ्रीडम लविंग क्या, आप अपने ना इमोशंस को छुपाओगे, दबाओगे नहीं, आप खुल के एक्सप्रेस करोगे कि मैं क्या चाहता हूँ या क्या चाहती हूँ, ठीक है। ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है। थोड़ा रिबेलियस भी हो गए, वही बात कह रही हूँ ना, मतलब आप ना लोगों की बातों का थोड़ा ये कहोगे हाँ मुझे तो यही करना है तो मैं यही करूंगा, ठीक है, आप उनकी बात नहीं मानोगे, तो थोड़ा सा रिबेलियस नेचर भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन ऐसा भी रहे कि आप कुछ अचीव करोगे, कुछ ऐसा अचीव करोगे, जैसे मैंने कहा कि कुछ ऐसी चीजें हैं जिसके पीछे सब पड़े हैं लेकिन वो चीज आपको मिल रही है, ठीक है। तो ये, ये भी चीज लोगों को, लोगों को प्रेरित करेगी आपकी तरफ कि हाँ ऐसा बनना चाहिए। अगर, अगर वो लोग ये कहेंगे आपको दिखाकर कि अग-, अगर ये कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूँ, और इसने अपने दिल की सुनी है तब ये जाके यहाँ पे पहुंचा है, तो मुझे भी वही करना चाहिए। मतलब ये कुछ इंस्पिरे-, इंस्पिरेशन आप लोगों को दोगे, कुछ ऐसे इंस्पायर करोगे, ठीक है। आप में से काफी लोग टेक्नोलॉजी की तरफ अट्रैक्ट हो सकते हैं, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कोई काम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीजें भी, ये चीजें भी आपके साथ हो सकती हैं। आइए देखते हैं इमेजिनेशन एंड इनविजन। मैं देख पा रही हूँ कि आप जो इमेजिन कर रहे हो वो पा रहे हो, ठीक है। ये वही चीज है, वही बात कह रहे हैं। देखो बहुत लोग होते हैं जो चाहते हैं उन्हें नहीं मिलती है, ठीक है, बहुत से ऐसे होते हैं दुनिया में।
जिनकी जो चाहत होती है, मनोकामना होती है, विशेष होती है, वो पूरी नहीं हो पाती। पर यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि आप जो इमेजिन कर रहे हो आप वो पा रहे हो, क्योंकि आप अपने लिए स्टैंड ले रहे हो कि नहीं मुझे ये चाहिए, ठीक है, एक्शन ले रहे हो उसके लिए, काम करोगे उसके लिए कि नहीं मुझे ये चाहिए तो चाहिए किसी भी हालत में, तो आप वो पाने की, वो पाने के लिए पूरी ऊर्जा लगा रहे हो अपनी, ठीक है। और जिस तरह से एक्वेरियस का कार्ड आया, मैं देख रही हूँ यूनिवर्स है यहाँ पे, वर्ल्ड का आप देख रहे हो ना, वर्ल्ड है, यूनिवर्स है, तो पूरी कायनात मुझे लगता है आप उनको पूरी एनर्जी अपनी सेंड करोगे कि नहीं मुझे ये चाहिए, इसको पाने के लिए आप मैनिफेस्टेशन पावर यूज करोगे, ठीक है। यहाँ पे आप इमेजिन करोगे कि हाँ वो मुझे मिल रहा है, वो मुझे मिल रहा है ना, वो आपको सच में मिल रहा है, ठीक है। तो ये पावर्स मैं देख पा रही हूँ आप यूज करोगे, ठीक है। 2023 में यहाँ आप बहुत ज़्यादा हद तक आप अपनी पावर्स को समझ के उसको किस तरीके से यूज करना है आप वो मैं देख पा रही हूँ यहाँ पर। अनलाइकली कुछ ऐसी चीजें भी होंगी जो आपके हक में नहीं होंगी, मतलब आप चाहते हो ऐसा हो जाए बट वो नहीं होगी, आपके फेवर में नहीं जाएँगी, ठीक है। बट मैं इतना बता दूं कोई भी चीज खराब या बेकार नहीं जाती, ठीक है। आपको ये देखना है अगर ये आपके फेवर में नहीं हुई है, ठीक है, बट उसमें से भी आप कैसे फायदा ले सकते हो, ये चीजें आपको देखनी पड़ेगी। कोई चीजें आपके फेवर में नहीं जाएगी, जरूरी नहीं है लाइफ का रिमोट आपके हाथ में नहीं है, वो तो कोई और चला रहा है, राइट। तो कुछ चीजें ऐसी होंगी जो आपके मुताबिक नहीं होंगी, हम्म, बट ये है कि उसमें से हम फायदा कैसे ले सकते हैं, ये आपको सीखना है इसमें। Rattlesnake, the experience that you are presently going through are an initiation into fulfilling your purpose as a healer. अगर आप कोई भी पेन से गुजर रहे हो ना इस समय पर, तो ये जो भी सिचुएशन है ना, ये आपको हीलर बनाने के लिए आपको प्रिपेयर कर रही बस, ठीक है। तो ये कोई भी पेन अगर आप लाइफ में पा रहे हो तो ये बस आपको एज अ हीलर बनाना है, इसलिए आप इन सब चीजों से जा रहे हो, ठीक है। मेन पर्पस आपका एज अ हीलर है। Divine order, do what you feel is right. आपको जो लगता है सही है, आपको लग रहा है कि ये सही है तो आप करो, ठीक है। An important lesson is unfolding. इसके पीछे क्या लेसन है? अच्छे लेसन भी हो सकते हैं कि हाँ देखो मैंने किया और मुझे मिल गया, है ना, तो आपको ये सीखने को मिलेगा। या फिर नहीं मिला तो लेसन मिलेगा कि शायद इसको दूसरे तरीके से कर सकते हैं, या तो मैंने ज्यादा जल्दबाजी कर दी, या फिर कुछ भी लेसन आपको मिल सकता है कि नहीं बड़ों की बात सुन लेनी चाहिए, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें हैं, तो अच्छे भी हो सकते बुरे भी हो सकते हैं, लेकिन आपसे कहा जा रहा है आप वही करो जो आप करना चाहते हो, बाद में जो लेसन होंगे वो आपको मिल जाएँगे जो भी है, ठीक है। तो ये आपके लिए मैसेज है। आइए देखते हैं, confidence is your key to success, इसीलिए कहा जा रहा है, इसलिए आपसे कहा जा रहा है खुद पे भरोसा रखो और जो सही लगे वो कर लो, कॉन्फिडेंट रहो, ठीक है, बट ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है, ठीक है। तो कॉन्फिडेंस ही क्या है आपका की टू सक्सेस। जब आप कॉन्फिडेंट रहे तो नहीं ये मुझे चाहिए, यही मुझे पाना है, मैं कर सकता हूँ, मुझे पता है, तभी आप कर पाओगे। तो ये चीज को आप गार्ड बांध के चलना कि कॉन्फिडेंस ही मेरा हथियार है, ठीक है। तो 2023 में कोशिश करना कॉन्फिडेंट रहना, ठीक है। कोई बुरी सिचुएशन आती है उसमें अपना कॉन्फिडेंट लूज मत करना। बुरी सिचुएशन क्यों आ रही है? हीलर बनाने के लिए आ रही है। बुरी सिचुएशन का हमें कैसा कर, क्या करना है? अपना अपना फायदा निकालना, उसमें से भी हम कैसे अपना फायदा निकाल सकते हैं। जरूरी नहीं सब कुछ हमारे मुताबिक हो, ठीक है। तो ये चीजों को भी याद रखना। नॉट फॉर यू, जैसे अनलाइकली नॉट फॉर यू है, तो कुछ चीजें आपके लिए नहीं बनी है इसलिए आपको नहीं मिलेगी, ये सच बात है, ठीक है। जो हम कोशिशें करते हैं ना फिर हमको नहीं मिलती हैं, तो नॉट फॉर यू। कुछ ऐसी चीजें भी होंगी जो आपकी लाइफ में आपको नहीं मिलेंगी। ये जो आपका कार्ड है ना 2023 आपका 50-50 जाएगा, कुछ चीजें आपको मिलेंगी भी, कुछ चीजें नहीं भी मिलेंगी, लेकिन इसमें आपको अपना कॉन्फिडेंस नहीं लूज करना है, ठीक है। कुछ चीजें नहीं मिलेंगी जैसे कि नॉट फॉर यू आया ही है, तो उससे सैड नहीं होना है। मैंने बहुत पहले ही आपको बहुत कुछ समझा दिया है इसमें। आइए देखते हैं यूनिवर्स, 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 ठीक है। देखिए यूनिवर्स आपके साथ है। अब आपको ये देखना है कि यूनिवर्स के साथ हम कैसे काम कर सकते हैं, ठीक है। यूनिवर्स का, यूनिवर्स के आपकी जो पावर है और यूनिवर्स की पावर, उसको अलाइन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। ये चीजें आप पे डिपेंड करती है। बहुत सारी बातें मैंने पहले भी बता दी है, आपको पता चल ही चुका होगा, कुछ हिंट मिल गया होगा कि कैसे करना है चीजें, ठीक है। तो यूनिवर्स आपके साथ है, ठीक है, और वो आपको वही चीज देंगी जो आपके लिए है, ठीक है। ये है कि आपके लिए कुछ चीजें हैं और कुछ चीजें नहीं है। उस, उन जो कुछ चीजें हैं वो उसको आपको पाने में मदद करेंगी, ठीक है। आप कितना कितना ज्यादा अच्छे से उसको चाहते हो, कितना मतलब ज्यादा उसको उस चीज को चाह रहे हो कि मेरे पास आ जाए, वो भी बहुत मैटर करता है, ठीक है। और दूसरा, कुछ चीजें आपके लिए नहीं बनी है, क्योंकि वो अगर आपके लाइफ में है तो वो आपकी लाइफ डिस्ट्रॉय भी कर सकती है, ठीक है। वो, वो चीज आपकी लाइफ में नहीं पहुँचने देंगे, ठीक। आइए देखते हैं द टेम्पल पाथ। बहुत सारे लोग मैं देख रही हूँ इस पाइल में स्पिरिचुअल, स्पिरिचुअल होंगे, ठीक है। मन में पीस यहाँ पे बना के रखना आपकी बहुत फायदेमंद होगा, ठीक है। जिन्हें मानते हैं, जो, जो भी ऊर्जा को आप मानते हैं, ठीक है, दिल से उसको याद करते जब मुश्किलों में होते हैं, ठीक है, उसको बस मन में रखना, बस उसको मन में रखना और कुछ नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए। मैं ये भी नहीं कहूंगी कि आप जाओ पूजा पाठ करो, जाओ मंदिर मस्जिद जाओ, जहां जाना, ये सब भी नहीं कहूंगी। बस उसको मन में रखना, रोज याद कर लेना एक बार, ठीक है, बस और कुछ नहीं चाहिए। और स्पिरिचुअल मैं देख पा रही हूँ आप होगे, क्योंकि जब आपका विश्वास ऊपर वाले पे बनने लगता है ना, वैसे वैसे आप स्पिरिचुअल होते जाते हो, ठीक है। एग्जॉशन, थकान, बहुत सारा काम करना है, जो कि आपका, आपके जो, जो मैंने ट्रेडिशनल टैरो से देखे तो उसमें आया था सेवन ऑफ पेंटिकल्स, तो वो बहुत मेहनत देख पा रही थी मैं, बहुत मेहनत कर रहे, बहुत मेहनत कर रहे, सॉरी एट ऑफ पेंटिकल्स, तो बहुत मेहनत करते हो आप, मुझे दिखाई पड़ रहे थे। तो आप थोड़ा सा ना खुद को ध्या-, ध्यान भी रखना है, मेडिटेशन करना अच्छा रहेगा। बहुत ज़्यादा हो सकता है माइंड में बातें चलें या बहुत ज़्यादा थकान हो, काम करके आओ, समय ना मिले खुद के लिए, मेडिटेट भी कर सकते हो, अच्छा लगेगा। आराम करो, रेस्ट करो, ज़रूरी है।
जुडिकेशन, कोई तो ऐसा फैसला आपके हित में जा सकता है, ठीक है। यहाँ पे आप मैरिज का भी मुझे दिख रहा है, किसी के साथ मैरिज कर सकते हो, कोर्ट मैरिज भी हो सकती है, अरेंज मैरिज या कोर्ट मैरिज कहना ज़्यादा सही रहेगा। कोर्ट मैरिज जब भाग के करोगे तो लव मैरिज हो जाती है, राइट। तो वही चीज़ें हैं, बट आप मैं देख रही हूँ और कुछ ऐसी चीज़ें भी हो सकती हैं अगर आपका कोई कोर्ट केस चले, ठीक है, और वो आपके फेवर में भी जाने के चांसेस बन रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। आइए देख लेते हैं कौन सा मंथ आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा 2023 में। ओके, जुलाई, देखिए मार्च खुद आया है, जनवरी, जून। तो जनवरी, मार्च, जुलाई, जून ये आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। सबसे इम्पोर्टेंट चीज क्या, मतलब क्या सबसे मेन रहने वाली है, ठीक है। सी करियर, 2023 में आपके लिए करियर बहुत ज़्यादा ही इम्पोर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। करियर से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें आपको हो सकती है। अगर आपको जस्टिस चाहिए था तो मैं देख रही हूँ कि आपको नेक्स्ट ईयर मिलेगा, <laughs> ओके, थोड़ा वेट कर लीजिए। आइए देखते हैं यहाँ पर और क्या होने वाला है। यहाँ पे वुमेन आया है, dealing our relationship with a women. तो आप किसी वुमेन के साथ डील कर सकते हो, रिलेशनशिप में आ सकते हो, ठीक है। कोई ये हो सक, ये ज़रूरी नहीं है कि ये लव रिलेशनशिप हो, कुछ लोगों के लिए मदर भी बहुत बड़ा रोल आपका नेक्स्ट ईयर अदा कर सकती हैं, या कोई और वुमेन या वाइफ हो सकती हैं, ठीक है। यहाँ पे बैठा है, take care enemies are working against you. क्या कहा था मैंने, एनिमीज से थोड़ा सा बच के रहिए अपने, right. Dogs, getting together with friends, friends के साथ भी आप मिलो जुलोगे। Parting of the way is either romance और बिजनेस। बिजनेस या रोमांस में अगर आप किसी के साथ कोई मिल के पार्टनरशिप में काम कर रहे थे, अलग हो जाओगे, ठीक है, या चांसेस हैं। या तो अगर आप किसी के साथ रिलेशनशिप में थे तो उसकी में, उसमें भी कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, ठीक है।
Birth और conception of a child enterprise, wow. मतलब अगर आप बिजनेस की बात करें तो अगर किसी का बिजनेस टूट भी रहा है तो आप फिर कुछ नया बिजनेस शुरू करने के बारे में सोच सकते हो। कुछ न्यू बिगनिंग आपके लाइफ में हो सकती है, या किसी आपकी फैमिली में किसी बेबी का भी बर्थ हो सकता है, ठीक है। आइए देखते हैं। इन्वॉल्वमेंट विद द लॉ, मैं कहा कि कुछ लोगों का केस वगैरह चल सकता है, ठीक है। हो सकता है आपको लॉ की स्टडी ही करनी हो, ठीक है, लॉ में पढ़ाई करनी हो। Moon, change in your life, कुछ तो चेंज आएगा आपके लाइफ में। नॉट फॉर यू आया था ना, हो सकता है कुछ लोग के लिए कुछ चीजें नहीं होती हैं, ठीक है। Old women, dealing a relationship with an older women, तो हो सकता है कि आप किसी ओल्डर वुमेन के साथ भी डील करो या कोई ग्रैंड मदर हो सकती हैं, ठीक है। ये थी आपकी रीडिंग, अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, लाइक कीजिएगा। Thank you for watching.